Welcome to The Teachers YouTube channel. Haryana के अंदर लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, इन तीनों का पूरा जो कंसेप्ट है इस वीडियो में हम उनको बिल्कुल अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे। अगर आपका यहाँ से कभी भी कोई भी क्वेश्चन आएगा तब आपका कोई भी गलत नहीं होगा। कितनी सीटें हैं, कितनी आरक्षित सीटें हैं और वहाँ से उनका किस अनुच्छेद के अंदर वर्णन किया गया है, और जो भी जैसे अभी नई संसद का भी उद्घाटन किया गया है तो उन सब चीज़ों के बारे में बिल्कुल डीपली हम जानने वाले हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं लोकसभा के बारे में। लोकसभा, देखिए जो आपकी संसद है उसके दो सदन है, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। राज्यसभा आपका उच्च सदन है और लोकसभा आपका निम्न सदन है। जो आपकी राज्यसभा है उसको आप कभी भंग नहीं कर सकते, लोकसभा को आप भंग भी कर सकते हैं। जो आपकी राज्यसभा है उसका टाइम पीरियड होता है छः साल और लोकसभा का पाँच साल। जो आपकी लोकसभा राज्यसभा है और जो आपकी संसद है यह किस आर्टिकल में आते हैं, इनके ऊपर भी एक बार हम अच्छे तरीके से डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको तीन आर्टिकल याद रख ले, याद रखने हैं, 79, 80 और 81। तो सबसे पहले भारत के अंदर एक संसद होगी, एक पार्लियामेंट होगी, ऐसा बोला गया है आर्टिकल 79 में। और जो उसका ऊपर वाला सदन है कि एक राज्यसभा होगी, यह बोला गया है 80 में, और एक लोकसभा होगी, यह बोला गया है 81 में। तो यह तीनों एक साथ हैं, याद कैसे रखेंगे? सबसे पहले आता है 79, फिर आता है 80 और सबसे लास्ट में आता है 81। तो सबसे पहले संसद होगी, क्योंकि जब संसद होगी तभी तो उसके आगे दो सदन हो सकते हैं। तो पहला कौन सा आपका राज्यसभा और दूसरा कौन सा आपका लोकसभा। तो यह तीन पॉइंट्स हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं वैसे तो, लेकिन आप बिल्कुल अच्छे तरीके से इनको याद रख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप आज एक स्टूडेंट हैं तो आने वाले टाइम में आपको इन सब की ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, क्योंकि लाइफ काफ़ी एडवांस होती जा रही है। वैसे भी आपको जनरल नॉलेज के लिए भी इन बातों का पता होना बहुत ज़रूरी है। अब बात करता हूँ मैं लोकसभा की, जो अपने हरियाणा के अंदर सीटें हैं। वैसे लोकसभा की टोटल कितनी सीटें हैं, देखिए लोकसभा के आपको पाँच सौ बावन सीटें को देखने को मिलेगा कि भारत के अंदर इतनी अधिकतम सीटें हो सकती है। लेकिन अभी क्या है, पाँच सौ बावन में से जो आपकी दो सीटें थी, किसकी, एंग्लो इंडियन के लिए वह रिजर्व सीटें थी, उनको ख़त्म कर दिया गया है। किसमें, 2020 में। कब, एक सौ चारवां संविधान के अंदर अमेंडमेंट हुआ है, संविधान संशोधन हुआ है, तो इसके अंदर इसको ख़त्म कर दिया गया है। जब से चुनाव हो रहे हैं तब से यह है 1950 से और 2020 तक, इक्यावन बावन से और 2020 तक यह दो सदस्यों का एक नियम था कि दो सदस्य एंग्लो इंडियन यानी कि मनोनीत हो सकते हैं, यानी उनके लिए वोटिंग नहीं होगी, वह स्पेशल रिजर्व सीटें थी किसके, एंग्लो इंडियन के लिए। लेकिन अभी 2020 के अंदर इसको ख़त्म कर दिया गया है। यह राज्यसभाओं से भी जो आपके एंग्लो इंडियन थे जो राज्यसभा नहीं, सॉरी, जो राज्य की विधानसभा है उन, उनमें से भी ख़त्म कर दिया गया और आपकी लोकसभा में से भी ख़त्म कर दिया गया है। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। तो पाँच सौ बावन में से आप दो सौ दो घटा दीजिए, कितने बचा? 550। और इन 550 में से भी 543 पर चुनाव होते हैं। जैसे कि अभी 2024 के अंदर जो चुनाव हुए हैं वह 543 सीटों पर हुए हैं। नियम क्या है कि जो इतनी सीटें हैं, कितनी भी सीटें हों, उनका 50% से यदि एक सीट भी ज़्यादा आ जाती है तो उस पार्टी को पूर्ण बहुमत मिल जाता है और वही सरकार बनाती है। जैसे कि अब की बार भाजपा ने किया, चाहे वह अकेली आए या फिर किसी और पार्टी के साथ गठबंधन करके, यदि जो एक आंकड़ा है दो सौ बहत्तर का, यदि इससे एक सीट भी ज़्यादा ले जाती है तब क्या होगा, उसी की पूर्ण बहुमत के साथ मतलब सरकार बन जाएगी। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए कि 2020 104वां संविधान संशोधन, दो एंग्लो इंडियन, 543 सीटें, पाँच सौ बावन सीटें, अब इसमें से दो कर दो 550 सीटें। चलिए इतनी तो आपको बातें पता होनी चाहिए। अब स्पेशली हरियाणा की बात करता हूँ तो कि हरियाणा के अंदर कितनी सीटें हैं? हरियाणा के अंदर लोकसभा की 10 सीटें हैं, ठीक है। तो 10 सदस्य यहाँ से बन जाते हैं। इनके लिए हम क्या करते हैं, वोट करते हैं। क्वेश्चन आ भी सकता है कि आम जनता, हम जो लोग हैं, वह किसके लिए वोट करते हैं, लोकसभा सदस्यों के लिए या फिर राज्यसभा सदस्यों के लिए। राज्य सदस्य सभा जो सदस्य है उनके लिए, राज्यसभा के, उनके लिए हम आम नागरिक वोट नहीं डाल सकते, हम यहाँ से डालते हैं लोकसभा में। तो साहब जो आप एक एक करके आपको तो जस्ट 10 नंबर दिखाई दे रहा है, ठीक उसी प्रकार से गुजरात के अंदर 25 26 सीट्स है, सेम राजस्थान के अंदर है, महाराष्ट्र के अंदर 48 सीट्स है, तो पंजाब के अंदर 13 सीटें हैं, उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश 3-4 सीट। तो इस प्रकार से जो यह कुल मिलाकर 543 होती है। तो यही वो सीट है जिससे हम खुद आम नागरिक, जो आपके, जिसको हम बोलते हैं डेमोक्रेसी, जिसको बोलते हैं लोकतांत्रिक देश है, तो यही है वो लोकतांत्रिक देश, क्योंकि हम अपना एक खुद का हक होता है, खुद का एक विचार होता है कि हम किसको वोट डाल रहे हैं। जब आप वोट डालते हो तब आपका एक एक सीट करके 543 सीट इस प्रकार से वो बनती है। तो उन्हीं में से हरियाणा के अंदर कितनी है, 10 सीटें हैं। तो 10 कौन कौन सी है, सबसे पहले बात करते हैं हम अंबाला की। तो साहब हमारे यहाँ पर जिले वाइज सीट 10 कैसे, तो बता दूँ किसी सीट के अंदर 2 जिले हैं तो किसी सीट के अंदर 3 जिले हैं, इस प्रकार से इनको इंक्लूड किया गया है। अंबाला एक लोकसभा की सीट है और यह एक आरक्षित सीट भी है। हरियाणा के अंदर 2 सीटें आरक्षित हैं, कौन कौन सी, एक अंबाला और दूसरी आपकी सिरसा, दोनों ऊपर की तरफ हैं, एक आपकी राजस्थान पंजाब को लगती है, दूसरी आपकी क्या है पंचकूला को लगती है। तो मतलब कि साउथ की एक भी नहीं है, जो हरियाणा साउथ की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो सबसे पहले अंबाला की बात करते हैं, उसके बाद कुरुक्षेत्रा। कुरुक्षेत्रा भी एक विधान लोकसभा की सीट है।
करनाल, सोनीपत, हिसार, सिरसा, भिवानी और महेंद्रगढ़, इनके नाम पर, दो जिलों के नाम पर एक सीट है। 2026 के अंदर इनको अलग अलग भी ये हो सकती हैं, गुरुग्राम, फरीदाबाद और रोहतक। तो ये 10 सीटें हैं, इनका नाम आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। यहाँ से कौन-कौन सांसद है यह भी कभी-कभार पूछ लिया जाता है, ज़्यादातर नहीं पूछा जाता, लेकिन एक आम नागरिक को भी पता होना चाहिए कि हरियाणा के अंदर यानी जो आपका राज्य है उसके अंदर कितनी लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा की सीटें होती हैं। ठीक है, I hope कि इतना तो आपको पता लग ही गया होगा। अब हम बात करते हैं हमारे जो भारत देश की नई संसद है, यहाँ पर जो आपकी पार्लियामेंट है यह है पुरानी वाली, यह है आपकी वृत्ताकार, एक गोला के आकार में है ये, वृत्त के आकार में। जो नई बनी है वह कैसी बनी है आपकी, वह बनी है कुछ इस प्रकार से, त्रिकोणीय आकार की, इस प्रकार से बनी है वो कुछ। उसकी भी मैंने आगे तस्वीर डाल रखी है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन ये पुरानी वाली है। जो नई बनी है वह चार मंजिला है, पूछ लिया जाएगा क्योंकि अभी तो इसके ऊपर क्वेश्चन बनने स्टार्ट भी नहीं हुए, और ये क्योंकि आप सबको पता है, जिसको नहीं पता तो समझ लो, 2026 के अंदर परिसमन होगा जिसमें सीटें बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी। तो अब इसके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो इसी वजह से नई पार्लियामेंट पहले ही बना दी गई है। तो यह चार मंजिला है, सबसे पहले एक पॉइंट। दूसरा, जब इसको बनाया गया तो लगभग साठ हज़ार श्रमवीरों ने इसमें क्या किया है, योगदान दिया है, चाहे वह किसी भी रूप में हो। आगे आपका पॉइंट क्या है, जो नया भवन है, जो आपकी यह नई संसद है, इसको बनाने के लिए तकरीबन 1200 करोड़ रुपए की लागत लगी है। इसमें देश के तीन राष्ट्रीय प्रतीक, जो हमारा पुष्प है क्या है कमल, जो राष्ट्रीय पक्षी वो क्या है मोर, और जो राष्ट्रीय वृक्ष है वह क्या है बरगद, को इसको नए संसद भवन में यहाँ पर तवज्जो दी गई है इन तीनों तीन प्रतीक को। तो यह बात भी हमें पता होनी चाहिए। क्वेश्चन आ सकता है कि नई पार्लियामेंट में, नई संसद में हमारे भारत देश के इन चार राष्ट्रीय प्रतीकों में से कौन सा एक नहीं है। एक आपको कमल दे देंगे, एक आपको मोर दे देंगे, एक आपको बरगद दे देंगे और, और एक और आपको कोई भी कुछ भी दे सकते हैं। तो आपको यह ध्यान रख लेना है। आम दे देंगे, फल, ठीक है। तो चलिए, पीएम मोदी ने 10 दिसंबर 2020 को इसकी आधारशिला रखी थी, किसकी, नई पार्लियामेंट की। और इस बिल्डिंग को डिजाइन आर्किटेक्ट बिमल पटेल ने किया। बिमल पटेल, यह नाम भी आप ध्यान रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। सो गाइज, ये है जो आपको अब तो छोटे-छोटे क्वेश्चन लग रहे होंगे, लेकिन इनको आप राइट डाउन करते चलिए, क्योंकि आने वाले टाइम में एक एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। मैं यह नहीं कहता कि एक ही एग्जाम के अंदर पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ से एक एक करके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली भारत सरकार की बात करें, भारत सरकार भी यही चाहती है कि आम नागरिकों को इसका पता हो कि इसके अंदर कितने गेट हैं, किसने इसको तैयार किया, कितनी इस पर लागत आई, अब इसका आकार कैसा है। तो वह एक जस्ट सिंपल फॉर्मेट है कि बुक्स में डाल दो, एग्जाम्स में इसका एक दो क्वेश्चन पूछ लो तो बच्चे अपने आप याद कर लेंगे, जो कि सही भी है, हमें याद भी करना चाहिए। हाँ, जो हमारी पुरानी यह पार्लियामेंट है जिसको आप तस्वीर में अभी देख रहे हो, यह हो गया पुरानी। इसका क्या करेंगे, इसका नाम चेंज हो सकता है, क्योंकि नाम क्या वै, वैसे तो संसद इसको बोलते हैं, संसद बोलते हैं, पार्लियामेंट बोलते हैं, लेकिन इसका संविधान सदन करके एक नाम अभी शायद फिक्स तो नहीं हुआ है, क्योंकि मोदी साहब ने उसकी रिकमेंडेशन दी थी कि आप यह नाम रख सकते हो, तो वह होगी। और इसका करेंगे क्या अल्टीमेटली, यह आम पब्लिक के लिए कोई आप उसको जाकर देख भी सकते हैं। और पीछे इसमें बुक बुक फेयर भी लगा था, तो जैसे कि इसके अंदर तो मतलब आप देख भी सकते हैं उसको। जो नए संसद भवन की लोकसभा सीट है वह उसमें आठ सौ अट्ठासी सीटें उसमें अभी हाल फिलहाल जानकारी आ रही है, और राज्यसभा के लिए तीन सौ चौरासी, तो ग्यारह बारह बारह सौ से ऊपर कुल टोटल मिलाकर सीट हो जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि लोकसभा की आठ सौ अट्ठासी सीटों में से एक सीट अलग है, इसकी कहानी है। कौन सी सीट है? सीट नंबर 420, क्योंकि इसमें क्या है कि संसद में काफ़ी पहले से 420 नंबर की सीट नहीं होती थी, ऐसा हमें आ, पढ़ने को मिला है। तो 420 नंबर की सीट नहीं थी, लेकिन अब की बार है। इसके अंदर अखंड भारत का मानचित्र, और जो अपना पूरा भारत है उसका मानचित्र दिया है, और साथ में अंबेडकर साहब की बात करें या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात करें या चाणक्य की हम बात करते हैं, तो उनके उनके चित्र भी उकेरे गए हैं। अगर हम नए संसद भवन के आकार का त्रिकोणीय आकार है, यह रहा, इसको देख लीजिएगा, त्रिकोणीय आकार है, ठीक है, कुछ ऐसे करके, मेरे से तो ठीक बन भी नहीं रहा जो आपको तस्वीर में दिख रहा होगा। और यह कहाँ पर बनाया गया, जो आप पीछे देख रहे हो यहाँ पर, ये पीछे वाला क्या है दोबारा से दिखाता हूँ आपको, ये वाला पीछे वाला यह है आपकी पुरानी संसद जो आपकी वृत्ताकार है, जो गोलाकार है, ठीक है। चलिए, संसद के अब के बार छह दरवाजे बनाए गए हैं, छह गेट बनाए गए और उनके नाम जानवरों के नाम पर रखे गए हैं। और आई थिंक मैंने नीचे डाल भी रखा है कि उनके क्या क्या नाम है, उनको भी देखेंगे। देखिए, जो मुख्य गेट है उसका नाम रखा गया है गरुड़ दरवाज़ा, उसको बोलते हैं गरुड़ दरबार उसको बोलते हैं, क्योंकि इंद्र भगवान इसी पे सवारी करते हैं, उनका ये सवारी है कौन, गरुड़, है ना, ठीक है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को सुझाव दिया कि पुरानी संसद भवन का नाम संविधान सदन रखा जाए। तो वही मैंने आपको बताया कि पुरानी जो संसद है उसका नाम चेंज, चेंज क्या नाम, उसका भी नामकरण कर सकते हैं। जो प्रथम लोकसभा है उसके अध्यक्ष थे आपके जीवी मावलंकर, यानी कि श्री गणेश वासुदेव मावलंकर इनका पूरा नाम था, यह भी याद रख लीजिएगा। वर्तमान में अठारहवीं लोकसभा अब चल पड़ी है 2024 से। अठारहवीं लोकसभा का गठन भारत में 19 अप्रैल से 1 जून तक आपके क्या हुए हैं, वोटिंग हुई है। सात चरणों में अब की बार वोटिंग हुई है, जिसमें लोकसभा के 543 सदस्यों को चुना गया है और इन्होंने ही आपकी सरकार बनाई है। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। यह आ गए जो आपके छः गेट है उनके बारे में। एक आपका गज द्वार, ठीक है, हाथी, असव घोड़ा, ठीक है, गरुड़ के बारे में मैंने आपको बता दिया। मकर द्वार, मकर क्या है आपका, यह है अगर आपने मकर राशि अगर आपने देखा हो तो जो आपको एक पशु या फिर आपको एक आ, दिखाई देगा, क्योंकि उसके अंदर पशु भी हैं, पक्षी भी हैं, उसके अंदर उसके अंदर काफ़ी जो आपके समुद्री जीव हैं वो भी हैं। वह काफ़ी एक मिक्सचर है, बहुत सारे एक क्रिएचर है एक्चुअल में वो, ठीक है। तो उसको दर्शाया गया है, एक शार्दुला द्वार है और एक आपका हमसा द्वार है। तो ये छह द्वार हैं, इनका भी आप नाम ध्यान रख लीजिएगा। जो भी वर्तमान में आपके लोकसभा के अध्यक्ष हैं वो कौन है? ओम बिरला। और फर्स्ट कौन थे सबसे पहले? जीवी मावलंकर। तो इतने सारे क्वेश्चंस हमारे यहाँ से बन जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हल्के में मत लीजिएगा और इनको आप राइट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से आपके अब तक हमने पचास साठ क्वेश्चन I think कर ही दिए बिल्कुल ईजिली, तो यह भी हमने पहले देख लिया। अब बात करते हैं हम राज्यसभा की। आपका राज्यसभा कहाँ पे है? यह है रहा आपका राज्यसभा। राज्यसभा का जस्ट क्या एक ही लाइन है? हाँ, हरियाणा में राज्यसभा के पाँच सदस्य चुने जाते हैं। मैंने सीट क्यों नहीं बोला? क्योंकि राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं, सीट कोई फिक्स नहीं होती। हाँ, ऐसा इतना तो है कि इतनी सीटों पर सदस्य चुने जाएँगे, लेकिन वो सीट फिक्स नहीं है कि हरियाणा में जैसे लोकसभा की है, अंबाला भी है, कुरुक्षेत्र भी है, सोनीपत भी है, गुरुग्राम, फरीदाबाद, भिवानी, महेंद्रगढ़, सिरसा, हिसार, इस प्रकार से। लेकिन ये नाम पे सीट नहीं होती। क्यों? क्योंकि इसकी एक जनरल जो एक आम नागरिक है वो वोटिंग नहीं कर सकता। तो इसी वजह से जो आपका राज्यसभा है उसके जस्ट यही बोला कि उसके सदस्य चुने जा सकते हैं। तो हरियाणा से कितने सदस्य चुने जा सकते हैं? पाँच सदस्य चुने जा सकते हैं। और अभी सबसे आखिर में कौन सदस्य चुने गए हैं? तो अगर अब यह वीडियो बाद में देखें तो हो सकता है कि उस नाम में कोई चेंज भी आ जाए, लेकिन अभी हाल फिलहाल इस वीडियो को बनाने से पहले तक सबसे आखिरी आपकी किरण चौधरी। किरण चौधरी कौन है ये? किरण चौधरी आपके बंसीलाल जो मुख्यमंत्री रहे हरि-, हरियाणा के, उससे संबंधित उनके परिवार से है ये। और किरण चौधरी कहाँ से चुनी गई है, मतलब किस सभा के लिए? राज्यसभा के लिए इनका नाम दिया गया है और ये चुनी भी जा चुकी है। इनकी बेटी है आगे श्रुति चौधरी, चौधरी जो कि आपके वर्तमान में क्या है, जो कि आपके वर्तमान में अभी क्या है, आपकी महिला बाल विकास और आपके जल संग, जो जल मंत्रालय वो उनको दिया गया है। किसको? श्रुति चौधरी को, ठीक है। तो शाम से वो विधानसभा सीट जीती थी, वो विधानसभा के अंदर है, यह आपकी राज्यसभा के अंदर है। चलिए अगर मैं बात करता हूँ इनके ऊपर तो हमने बात कर ही ली। चलिए आगे हम बढ़ते हैं हरियाणा के विधानसभा सीटों के बारे में। तो अभी हाल फिलहाल हरियाणा के अंदर नब्बे सीटें हैं। अगर आप वीडियो बाद में देखोगे तो जाहिर सी बात है कि सीटें बढ़ ही जाएंगी। उन्नीस सौ छियासठ में जब हरियाणा अलग हुआ था किससे? पंजाब से, तब हमारे पास 54 सीट्स थी, जिसमें से 10 रिजर्व थी। रिजर्वेशन कितने पर था? 10 सीटों पर आरक्षित थी आपकी 10 सीटें। उन्नीस सौ सतासठ में यह सीटें बढ़कर हो गई थी चौवन से इक्यासी और उन्नीस सौ सतहत्तर में यह सीटें बढ़ गई थी आपकी नब्बे सीटें। तब की हमारे पास नब्बे ही सीटें हैं, इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। हाँ, अभी आगे इन सीटों को बढ़ाया भी जाएगा।
हमने लोकसभा, संसद, राज्यसभा उनको देख लिया। अब हम देखते हैं जो आपका अनुच्छेद 170 है, यह क्या आपका बोलता है? यह बोलता है कि प्रत्येक राज्य की विधानसभा प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने गए सदस्यों से निर्मित होगी, यानी कि आपका एक विधानसभा भी होगी प्रत्येक राज्य के अंदर, अनु-, अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर, एक सौ सत्तर में बोला गया है। और इसमें आपके जो सदस्य हैं उनकी भी संख्या दी गई है कि 500 से अधिक किसी भी राज्य के सदस्य नहीं हो सकते विधानसभा के, और 60 से कम नहीं हो सकते। 60 से कम तो हैं जैसे कि गोवा के हैं, ठीक है, लेकिन इसमें गोवा में 40 के आसपास आपकी सीट है विधानसभा की, और यूपी में सबसे ज़्यादा है, यूपी में 400 से ऊपर सीटें हैं। किसकी? विधानसभा की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर दिया है कि 500 से ज़्यादा सीटें नहीं हो, हो सकती, और अभी परिसमन होगा 2026 के अंदर। तो दो ही चीज़ें होती हैं, या तो अगर आपको जो आंकड़ा पहले संविधान में लिखा गया है उसके साथ कुछ हेर फेर करनी है तो उसके लिए एक और अमेंडमेंट आपको करना पड़ेगा, जैसे कि गोवा का के बारे में किया गया था कि हो भी सकती है, तो यूपी के बारे में भी केस सेम ऐसा ही हो सकता है। लेकिन यूपी काफ़ी बड़ा एक राज्य बन चुका है, तो इसकी जनसंख्या भी सबसे ज़्यादा है, तो इसके लिए यह तो साफ तौर पर है ही है कि इसके अंदर से एक या दो राज्य और निकाले जाएंगे, तब यह सीटें भी अपने आप कम हो जाएंगी। तो चलिए, और यह है हरियाणा की विधानसभा जो कि आपकी चंडीगढ़ के अंदर है। तो चलिए, हमने 15-16 मिनट में अच्छे तरीके से जो हरियाणा में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा का पूरा का पूरा कंसेप्ट है उसको अच्छे तरीके से समझने की कोशिश की है। तो अगेन मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा कि The Teachers आप लोगों के लिए ही कार्य कर रहा है और हमेशा आप लोगों के लिए ही करता रहेगा। सो प्लीज़ बताइए इस वीडियो का कंटेंट, टीचिंग स्टाइल, पीडीएफ वगैरह आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। लाइक मैं आपको इसी वजह से बोलता हूँ क्योंकि आपका एक लाइक हमें काफ़ी मोटिवेशन देता है। हाँ, हमें लगता है yes we are on the right track, कि हम सही जगह मेहनत कर रहे हैं और लोगों को सही, कैंडिडेट को सही जगह से सही कंटेंट प्रोवाइड हो रहा है और अच्छे तरीके से इसको कंज्यूम भी कर रहे हैं। तो इसी वजह से मैं बोल देता हूँ कि आप एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर शेयर हो सके तो आप शेयर भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ पढ़ते रहिए, ठीक है। देखिए, आपको हर एक दिन पढ़ना पड़ेगा, बिना रुके पढ़ना पड़ेगा। हो सकता है कि बहुत बार आपको लगे कि सक्सेस नहीं मिल रही या फिर सफल नहीं हो रही, बहुत बार फेल हो चुका हूँ, वो लग गया, ये लग गया, उसको नौकरी मिल गई। तो देखिए, आपको हर एक दिन सही जगह कर्म करना पड़ेगा। जहाँ से आपने कल छोड़ा वहीं से आपने आज स्टार्ट करना पड़ेगा, जहाँ आज आप छोड़ोगे वहीं से कल को स्टार्ट करना पड़ेगा। यह एक पूरी चैन सिस्टम है, जिसका आपको क्या करना है, एक टारगेट को सेट कीजिए और लगातार उस पर हिट कीजिए। मतलब कि जैसे कि अगर आप कोई भी एक टारगेट सेट कर लेते हैं तो लगातार हर एक दिन उसके ऊपर आराम आराम से थोड़ा थोड़ा मेहनत यदि आप करेंगे तो यकीन कीजिए कि आपको टाइम लगेगा, नो डाउट आठ महीने, दस महीने या एक साल, एक साल से भी ज़्यादा भी टाइम लग सकता है। लेकिन अगर आपको ज़िंदगी में कुछ बनना है, कुछ करना है, तो दो ही चीज़ आपको करनी है। क्या? एक तो सबसे पहले अनुशासित हो जाइए, मतलब कि डिसिप्लिन्ड, मतलब कि आपके पास एक सही समय सारणी आपकी खुद की होनी चाहिए।
एक आपके पास टाइम टेबल होना बहुत ज़रूरी है कि मुझे कितने बजे उठना है और मुझे किस सब्जेक्ट को कितने देर पढ़ना है। देखिए, जब आप स्टडी कर चुके होंगे कंप्लीट और उसके बाद आप तैयारी भी कर चुके होंगे, इनफैक्ट जब आप जॉब भी लग चुके होंगे, उसके बाद भी आपको एक टाइम टेबल के अंदर ही रहना है कि आपने बहुत बार हमारे पूर्वज को देखा होगा कि सुबह पाँच चार बजे उठ जाते हैं, वॉकिंग करके आते हैं और अच्छी अच्छी चीज़ें खाते हैं, फिर खेत, जिसको खेत पर जाना होता है खेत पर भी चले जाते हैं, जिसको जॉब्स के लिए निकलना है जॉब्स के लिए निकल जाते हैं और फिर वो पूरा दिन एक्टिव भी रहते हैं, फिट भी रहते हैं और अपने दैनिक दिनचर्या के सारे कार्य भी करते हैं। वो कैसे करते हैं? क्योंकि उनके पास एक पूरा टाइम टेबल होता है। जिनके पास एक टाइम टेबल नहीं है, कुछ भी कभी भी पढ़ रहे हैं, कुछ भी कभी भी कुछ भी खा रहे हैं, किसी के कहने पर कहीं भी चले जा रहे हैं, तो ऐसा मत करो, क्योंकि अभी आपको लगता होगा कि हाँ ठीक है लाइफ एक जैसा ही चलेगी, लेकिन लाइफ हमेशा एक जैसी नहीं रहती। आपको जिम्मेदारियाँ भी लेनी होंगी, जिम्मेवारियाँ उठानी भी होंगी, कल बच्चे भी होंगे, जिनके आज बच्चे हैं उनके कल बड़े भी होंगे, तो उनके लिए भी कुछ सेविंग्स भी करनी होंगी, अच्छे स्कूल्स में एडमिशन्स भी करवाने पड़ेंगे, आज अच्छे कॉलेज में भी जाना पड़ेगा और ख़ुद भी एक अच्छे आप पेरेंट्स हो तो यह भी आपको दिखाना पड़ेगा, क्योंकि लाइफ बहुत जल्दी बदल रही है आज के टाइम पे, मॉडर्न टाइम है, तो यह चीज़ें बदलती रहेंगी, लेकिन खुद डिमोटिवेट मत खोइएगा, लगातार खुद मेहनत करते रहो। बस एक ही हमारे पास जरिया है कि मेहनत मेहनत मेहनत। जो भी आपकी स्थिति है, परिस्थिति है, वह बदलेगी और यकीन कीजिए, खुद के ऊपर यकीन रखिएगा। तो चलिए इसी वीडियो के साथ मैं आपसे विदा चाहूँगा और हाँ, आपको कमेंट करके मुझे यह बताना है कि जो लोकसभा है वह कौन सा सदन होता है, अपर या फिर नीचे वाला। तो आपको बताना है कि लोकसभा किस प्रकार का सदन है, ऊपर वाला या फिर नीचे वाला। तो आपको कमेंट करके मुझे यही बताना है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।